साथियों नमस्कार, NKY farmer चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। साथियों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे सरसों की सबसे अधिक उत्पादन देने वाली हाइब्रिड सरसों की उन्नत तीन वैरायटी के बारे में। साथियों, इन तीनों वैरायटी का उत्पादन बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार है। इसके साथ साथ तेल की मात्रा भी ज़्यादा होती है, इसलिए इन वैरायटी की मार्केट डिमांड भी सबसे ज़्यादा होती है। साथियों, इन तीनों वैरायटी के बारे में आपको विस्तार पूर्वक जानकारी देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक पूरा अवश्य देखें। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आइए शुरू करते हैं। साथियों, अब सितंबर महीने का मध्य चल रहा है और अब सरसों की बुआई शुरू होने वाली है। जो साथी सरसों की खेती करना चाहते हैं और सरसों की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेना चाहते हैं तो वो साथी इन वैरायटी को अवश्य लगाए। साथियों, नंबर एक पर बात करते हैं पायनियर कंपनी की पैंतालीस एस छियालीस के बारे में। साथियों, यह हाइब्रिड सरसों बहुत ही अच्छी किस्म है। इसकी जो शानदार विशेषता है कि इसकी शाखाओं से फलियों की संख्या बहुत अधिक निकलती है और इसकी एक फली में 18 से 20 दाने बनते हैं। दाने मोटे व चमकदार होते हैं। इसके दानों में 42 प्रतिशत तेल की मात्रा होती है। साथियों, इस वैरायटी के पौधों की हाइट की बात करें तो इसके पौधों की हाइट 160 से 180 सेंटीमीटर तक होती है। साथियों, यह वैरायटी 125 से 130 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। इसके उत्पादन की बात करें तो यह प्रति एकड़ 12 से 16 क्विंटल उत्पादन देने में सक्षम है। साथियों, इसकी सिंचाई की बात करें तो यह मात्र दो सिंचाई में पककर तैयार हो जाती है। साथियों, इस वैरायटी का बीज एक एकड़ में एक किलो लगता है। इस वैरायटी की बिजाई आप एक अक्टूबर से मध्य अक्टूबर तक कर सकते हैं और यह वैरायटी किसानों द्वारा सबसे अधिक राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश इनमें सबसे अधिक लगाई जाती है। साथियों, नंबर दो पर बात करते हैं पायनियर कंपनी की पैंतालीस एस बयालीस के बारे में। साथियों, यह वैरायटी हाइब्रिड सरसों में सबसे उम्दा किस्म मानी जाती है।
इस वैरायटी का बहुत ही ज़बरदस्त उत्पादन है और इसकी मार्केट डिमांड भी बहुत ज़्यादा है। वैरायटी के दानों में बयालीस प्रतिशत तेल की मात्रा पाई जाती है। पौधे की हाइट की बात करें तो इसकी हाइट 160 सेंटीमीटर से 170 सेंटीमीटर तक होती है और इसके प्रत्येक फलियों के अंदर 18 से 20 दाने पूर्ण रूप से मोटे, गोलाकार और चमकदार होते हैं। साथियों, यह वैरायटी 125 से 130 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। इसके उत्पादन की बात करें तो इसका उत्पादन 12 से 15 क्विंटल प्रति एकड़ हो जाता है। यह वैरायटी सबसे अधिक हरियाणा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश व मैदानी भागों में सबसे अधिक लगाई जाती है। इस वैरायटी का बीज एक एकड़ में एक किलो लगता है। साथियों, इसकी सिंचाई की बात करें तो यह दो सिंचाइयों में पककर तैयार हो जाती है। साथियों, इस वैरायटी की बिजाई आप एक अक्टूबर से मध्य अक्टूबर तक कर सकते हैं। साथियों, नंबर तीन पर बात करते हैं बायर कंपनी की बावन बाईस। साथियों, यह भी एक बहुत अच्छी हाइब्रिड वैरायटी है। इस वैरायटी का उत्पादन बहुत ज़्यादा है और इसकी मार्केट डिमांड भी बहुत अधिक है। इस वैरायटी के दानों में 40 प्रतिशत तेल की मात्रा पाई जाती है। इसके दाने मोटे व चमकदार होते हैं और इस वैरायटी की खास बात यह है कि यह 110 दिन से 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसकी फलियां लंबी होती है। प्रत्येक फली के अंदर 18 से 20 दाने होते हैं। इसके पौधों की ऊंचाई की बात करें तो 160 से 180 सेंटीमीटर तक होती है। इस किस्म में शाखाएं ज़्यादा आती है और फलियां भी ज़्यादा बनती है। इसकी सिंचाई की बात करें तो यह वैरायटी दो सिंचाइयों में पककर तैयार हो जाती है। अगर इसके उत्पादन की बात करें तो इसका उत्पादन 12 से 14 क्विंटल प्रति एकड़ तक हो जाता है। साथियों, इसके बीज की बात करें तो इसका बीज एक एकड़ में एक किलो लगता है। इस वैरायटी की सबसे अधिक खेती राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश व मैदानी भाग उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में की जाती है। साथियों, इस वैरायटी की बिजाई आप एक अक्टूबर से पूरे अक्टूबर महीने इसकी बिजाई कर सकते हैं। साथियों, यह हमारी सरसों की तीन प्रमुख वैरायटी थी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।